चलिए शुरू करते हैं आज हम हमारा सफ़र। तो आज हम सबसे पहले जाएँगे छप्पन और वहाँ से होते हुए हम जाएँगे कृष्णपुर छतरी बाग और इसके बाद हम जाएँगे राजवाड़ा और हाँ राजवाड़ा के आज हम अंदर भी जाएँगे। तो चलिए आज का सफ़र हम शुरू करते हैं। तो चलिए चलते हैं आज हम छप्पन और छप्पन जो है हमारे indore का फ़ूड हब है और ये बेसिकली कॉम्बिनेशन है छप्पन दुकानों का। तो अगर हम यहाँ पे बात करेंगे ना तो यहाँ पे हमको बहुत सारा स्ट्रीट फ़ूड मिल जाता है, नॉर्थ इंडियन फ़ूड मिलेगा, बहुत सारे अलग अलग खाने की वेराइटीज़ मिल जाती हैं। तो हम सबसे पहले चलते हैं चीज़ें देखने। तो पहले हमको मिल गई टर्किश आइसक्रीम, फिर यहाँ मिल गए हमको पानी पूरी, दही पूरी, सेव पूरी, जो खाना आप खा सकते हो। फिर हमको मिल जाएगी दाबेली, पनीर टिक्का। पनीर टिक्का भी बहुत सारी वैरायटीज में मिलता है, आप देख भी सकते हो। पनीर टिक्का है, पुदीना टिक्का, मलाई टिक्का, बहुत सारी वैरायटीज हैं। फिर ये पोटैटो ट्विस्टर हमको मिल जाएँगे। उसके बाद ही अलग अलग फ्लेवर के पान, जैसे चॉकलेट पान, फायर पान, विजय चाट हाउस। और यहाँ मैं अभी आ चुकी हूँ और इसकी सिग्नेचर डिश है खोपरा पैटीज। तो चलिए आज हम लेते हैं खोपरा पैटीज और ट्राई करते हैं। तो उनकी खोपरा पैटीज ना इतनी फेमस है indore में, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, तो हम यहाँ आए तो खाएँगे। अभी मैं आ गई हूँ यंग तरंग। यंग तरंग से मैंने ली है दाबेली, because इनकी दाबेली भी बहुत टेस्टी होती है। तो मैंने ये दाबेली भी ली, ट्राई मारी और बहुत टेस्टी थी। अब हम आ गए नेक्स्ट लोकेशन पे जो है कार्निवल। कार्निवल बोले तो मेला, यानी पतंग का मेला। तो ये है काइट फेस्टिवल जो है सयाजी होटल में, और इसमें एंटर होते ही ना हमको पूरा सेल्फी बूथ मिला था, तो मैंने फटाफट से अपनी सेल्फी कराई वहाँ पे। इसके बाद मैं यहाँ से आगे गई तो मुझे ना स्टेज दिखा, स्टेज पे पूरा फंक्शन हो रहा था, क्रिएटर्स वगैरह आए हुए थे, यूट्यूब क्रिएटर्स थे, तो वहाँ पे मैंने थोड़ी देर इंजॉय करा। उसके बाद मैं अंदर गई तो मैंने देखा वहाँ पे सयाजी का खुद का फूड काउंटर था, जो मैंने फर्स्ट टाइम देखा मेले में सयाजी का फूड काउंटर। वो एंजॉय करने के बाद वहाँ पे किड जोन था, फिर मैंने देखा वहाँ पे ना पूरा सेल्फी बूथ था फेस्टिवल का डेकोरेटेड, तो वहाँ पे मैंने एंजॉय करा। इसके बाद मैं वहाँ से निकल गई अगली लोकेशन के लिए। तो अब हम आ चुके हैं कृष्णपुरा छतरी बाग में, और ये जो जगह है ना, ये पूरे होलकर्स के द्वारा बनाई गई है, मतलब होलकर्स के जो राजवंश थे उन लोगों ने बनाई थी। यहाँ बेसिकली तीन छतरियाँ बनी हुई हैं अलग-अलग, जिसकी वजह से ही इसका नाम कृष्णपुरा छतरी बाग रखा है। और ये जो है ये जगह राजवाड़ा पैलेस के बहुत ही पास में, मतलब आधा किलोमीटर के डिस्टेंस पर होगा। और ये जो बना हुआ है ना, मतलब पूरा बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पे आर्ट करी हुई है, पूरा स्टोन से बना है, बहुत ही अच्छा जगह है। एंड यहाँ पर साइड में ही खान नदी भी बहती है। तो अब हम चलते हैं हमारी अगली लोकेशन पे जो है rajwada palace, जो बाहर से तो बहुत ही सुंदर दिख रहा है। और अब हम इसमें अंदर जाके देखेंगे तो rajwada palace ना बेसिकली indore की जान और indore की शान है, और ये हमारे indore का बहुत ही बड़ा टूरिस्ट प्लेस है। तो मतलब जो भी कोई यहाँ आता है ना, वो बिना राजवाड़ा देखे जाता नहीं है। तो यहाँ पे ना बहुत ही प्यारा प्यारे स्कल्पचर्स बने हुए हैं अंदर, और बहुत ही अच्छा इसका इंटीरियर है। मतलब बेसिकली बोलूँ तो यहाँ का आर्किटेक्चर बहुत अच्छा है, इतने सारे स्कल्पचर्स बनाए हुए हैं वहाँ पे। और वहाँ पे ना rajwada palace में ही अंदर एक मंदिर भी बना हुआ है जो मुझे बहुत ही प्यारा लगा। मैंने पूरा अंदर विजिट करा, इतनी अच्छी वाइब्स आ रही थी ना वहाँ पे, मतलब मुझे इसे विजिट करने में एक पूरा ऐसा बाग जैसा बना हुआ है वहीं पे ही, और इतने प्यारे प्यारे मंदिर हैं, छोटे छोटे बहुत सारे मंदिर हैं वहाँ पे अंदर, मुझे बहुत अच्छा लगा वहाँ जाकर। तो आज की वीडियो में हम इतने ही रखते हैं, बाय बाय।